दोस्तों बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर adani power में क्या करना चाहिए। adani power पे आप देखिएगा वीडियो भी इतने अच्छे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं ये कॉमन फिनोमेना है। अगर आप हमें एक डेढ़ साल से या फिर छः महीने से भी फॉलो कर रहे हैं कि जो स्टॉक भाग जाते हैं और बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी भाग जाते हैं, तो उससे हम लोग कहते हैं वो दूरी बना के रखिए, चाहे वो कितने भी बड़े मल्टीबैगर हों, चाहे वो कितने भी, क्योंकि टाइम पर जब चीज़ें नहीं मिलती ना तो फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस बन जाते हैं और फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस हमेशा खराब होते हैं। हो सकता है आपको वे ऑफ डायरेक्शन में स्टॉक बढ़ता हुआ चला जाए, हो सकता है वहां से प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, तो आप तुरंत देखिएगा स्टॉक को लॉस में एग्जिट कर दो। तो हमेशा चीजें आपको गाइड की जाती हैं और आज भी आपको adani power पे एक बहुत बड़ा अपडेट भी देना है। आपको क्या करना चाहिए इस करंट सिनेरियो में ये भी हम जानेंगे, सब कुछ बताएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करके अप्रिशिएट करेगा। आपके पास adani power के कितने स्टॉक हैं ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो adani power देखिएगा, सबसे बड़ी गुड न्यूज तो ये आई है, टॉप 50 मोस्ट वैल्यूड फर्म में इनका नाम आ चुका है, टॉप 50। तो ये अपने आप में एक रिमार्केबल अगर आप देखोगे माइलस्टोन होता है। और जब देखिएगा आप कहते हैं नहीं टॉप 10 स्टूडेंट हैं हम, टॉप 15 स्टूडेंट हैं, टॉप 500 स्टूडेंट हैं, तो कोई वैल्यू नहीं है। टॉप 10, टॉप 50 इसमें वैल्यू आ जाती है। तो वही सेम सिनेरियो देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों है? 109% एक महीने में, 109% रिटर्न एक महीने में बना के दिए स्टॉक ने। तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी वैल्यू है। आगे अगर आप देखेंगे तो Adani Power entered the list of top 50 most valued company in terms of market capitalisation. तो अपने आप में देखिएगा ये अब धीरे धीरे टाटा पावर के टक्कर की कंपनी बन रही है, like Tata power Adani power, Tata power Adani power, और उसके प्राइस के आसपास भी स्टॉक आ चुका है। अगर आप देखेंगे अप्रॉक्स देखिएगा अपने आप ही दोनों के स्टॉक प्राइस के जो प्राइस हैं वो अप्रॉक्स आसपास आ चुके हैं और पैसा डबल भी कर दिया है। और आप देखेंगे अडानी ग्रुप का कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है जो इस समय मूव ना कर रहा हो। बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो रिटर्न बना रहे हैं वो अडानी के स्टॉक्स बना रहे हैं, आप देख सकते हो। और अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी 259 का लेवल देखने को मिला और आप देख रहे हैं 5% का परसेंटेज देखने को मिल रहा है। क्यों? चूंकि वे ऑफ डायरेक्शन इनके पक्ष में है, समय इनका चल रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी पावर की बात हो रही है, तो आप समझ सकते हो तो चीजें काफी बड़ी हैं। तो आप देख सकते हैं the Adani Power is the sixth Adani group company which featuring the top 50 most valued company. Adani Green, आपको पता है अडानी ट्रांसमिशन, अडानी टोटल गैस और अब हो गया अडानी देखिएगा पोर्ट्स और अडानी इंटरप्राइजेस। तो आप देख सकते हैं कॉन्टिन्यू सपोर्ट है गवर्नमेंट का और लगातार ऐसा नहीं है कि वैल्यू नहीं दे रहे हैं, बिजनेस नहीं दे रहे हैं, बिजनेस दे रहे हैं, ग्रोथ दे रहे हैं, पोटेंशियल दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, तभी देखिएगा स्टॉक में मोमेंटम है।
इसीलिए स्टॉक पे मोमेंटम है। तो आप समझ सकते हो ये बहुत बड़ी चीज़ है। और अभी इनका समय क्यों चल रहा है, क्योंकि आपको पता है adani power a part of diversified Adani group is the largest private thermal power producer. तो आप समझ सकते हो thermal power producer in India है, लार्जेस्ट है प्राइवेट सेक्टर के। तो एक तरीके से काइंड ऑफ इस सेक्टर में मोनोपोली क्रिएट करते हैं। और कंपनी देखिएगा लगातार इंस्टॉलेशन कर रही है, 12,400 का मेगावाट का पूरी तरीके से कैपेसिटी रखते हैं, स्प्रेड है अक्रॉस 6 पावर प्लांट हैं गुजरात में, महाराष्ट्र में, Karnataka, Rajasthan, Chhattisgarh, apart from 40 megawatt solar power plant in the Gujarat also. Renewable energy पे पहले से रेडी हो गए हैं, जो कि समय की डिमांड को ये कैप्चर कर लेते हैं। और अगर आप देखेंगे तो बढ़िया रिजल्ट दिए थे, उसी का इंपैक्ट देखने को मिला था थर्ड क्वार्टर में। अब आगे देखना है, इंपैक्ट जो होना था मिल गया, एक क्वार्टर अच्छा करा तो 100% के रिटर्न दे दिए, आप समझ रहे हो, एक क्वार्टर अच्छा करा तो 100% के रिटर्न दे दिए। और अभी भी देखिएगा टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू में 282 इनका देखिएगा रेजिस्टेंस है, नीचे की तरफ सपोर्ट है 210 से 230 के बीच में। लेकिन आपको यहां पे बाय नहीं करना है, स्टॉक बहुत ज्यादा रन कर चुका है। अब आपको फोकस करना है इवेंट पे। इवेंट के बाद देखिएगा स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म करता है। इवेंट के बाद बहुत सारी चीजें बदलती भी हैं। जब स्टॉक को बहुत ज्यादा मार्केट देखिएगा रिस्पेक्ट दे देता है तो मार्केट एक्सपेक्टेशन भी करता है कि आप उसे वैल्यू दोगे। तो इनको वैल्यू को कैप्चर करने के लिए फाइनेंशियल रिजल्ट अच्छे देने पड़ेंगे। आपको पता है कोल की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और कोल की हो गई है शॉर्टेज, तो इससे प्राइस क्या हो गए अप। तो इसमें देखिएगा थर्मल पावर बनाने में कोल लगता है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां पर इनपुट कॉस्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर होगा इनके क्वार्टर के रिजल्ट में। अभी तक आए नहीं है, अभी आएंगे, डेट्स अनाउंस नहीं हुई हैं, लेकिन इनपुट कॉस्ट कैसी होती है, क्या रेवेन्यू में बहुत बड़ा माइलस्टोन अचीव होता है, पिछली बार माइलस्टोन अचीव हुआ था उसका रिटर्न आपने देख लिया, कितना शानदार रिटर्न मिला है। तो इस बार ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने माइलस्टोन को अचीव करें, अपने कॉस्ट को कैसे इन्होंने सेट ऑफ किया है और अपने प्रॉफिट कैसे दिए हैं, अपने प्रॉफिट कैसे दिए हैं। तो ये बहुत बड़ा इवेंट होगा। इस इवेंट के बाद ही नेक्स्ट एक्शन देखने को मिलेगा। ट्रेडिंग आप कर सकते हो, nothing to worry about it, stop loss के साथ, लेकिन अभी आप कह दो यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाए फॉर द लॉन्गर टर्म, इसलिए मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि स्टॉक बहुत ज्यादा रन अप कर चुका है, बहुत ज्यादा रन अप कर चुका है। तो उस स्टॉक से मैं तो कहता हूं, सलाह देता हूं दूर रहने की, बाकी आप रिस्क टेक करो, आपको रिस्क लेना है नहीं लेना ये आप डिसाइड कर लो। तो यहाँ पे आप देख सकेंगे तो वॉल्यूम भी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है और अभी स्टॉक लगातार अपर सर्किट में चल रहा है। देखिए अपर सर्किट में आ जाता है, वॉल्यूम देखिएगा आपको देखने को मिलते हैं, अपर सर्किट फिर देखिएगा शांत हो जाता है माहौल। तो वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वही चीज़ें देखिएगा इंपैक्ट करती हैं मार्केट को।
तो सबसे पहले जितने लोगों के पास ये स्टॉक है उनको क्या करना है, उनको एक छोटी सी चीज़ समझनी है। अगर आपने सौ रुपये पे, एक सौ बीस, एक सौ तीस पे स्टॉक ले रखा है, आप आराम से होल्ड करो स्टॉक को। कंपनी जिस तरीके से इंप्रूवमेंट देगी उस तरीके से आपको देखिएगा मौके मिलते रहेंगे स्टॉक में। लेकिन अगर आपने इसको दो सौ रुपये पे बाय करा है, दो सौ बीस तीस पे बाय करा है, तो आप स्टॉप लॉस के साथ बढ़ते रहो। जो अपने स्टॉप लॉस है उसको क्या करते रहो, ट्रेल करते रहो। ट्रेल मतलब कि यहाँ पे स्टॉप लॉस था तो यहाँ पे कर लो, ताकि स्टॉक में डाउनफॉल आए तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए और आप देखिएगा टाइमली अपने प्रॉफिट लेकर एग्जिट हो जाओ। इस तरीके से आपको यहाँ पर व्यू रखना है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.